नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों, abhishek bachchan की फिल्म ghoomer box office पर फ्लॉप साबित हो गई है। ये हकीकत है, ये कड़वा सच है, इसको मानना ही होगा, क्योंकि अब तो हालत ये है कि फिल्म के कलेक्शन की रिपोर्टिंग भी नहीं हो रही है। तीन दिनों से सात दिनों तक का रिपोर्टिंग हुई है, उसके बाद में फिल्म के कलेक्शन की रिपोर्टिंग भी नहीं हो रही है। और आपको बता दूं, करीब छह करोड़ के आसपास फिल्म का दस दिनों का कलेक्शन हुआ है, केवल छह करोड़ का नेट कलेक्शन। और अगर वर्ल्ड वाइड देखें तो करीब आठ करोड़ के आसपास इस फिल्म का टोटल कलेक्शन हुआ है। शो ज़्यादा नहीं थे फिल्म के पास, स्क्रीन ज़्यादा नहीं थे, फिल्म बहुत ही फैंटास्टिक है। नाइन पॉइंट फाइव की I am D B rating है। इसके बावजूद फिल्म का ये कमज़ोर प्रदर्शन कई बातों की ओर इशारा करता है। पहली बात, रिलीज डेट में चूज करने में आपको गलती हुई। गदर, ओ एम जी टू, इसके अलावा ड्रीम गर्ल टू, इनके बीच में जेलर, इन सब के बीच में फिल्म को रिलीज करना पहली गलती। अगर इसी फिल्म को वर्ल्ड कप या एशिया कप आ रहा उस समय रिलीज करते तो कलेक्शन की स्थिति कुछ और होती है, जुलाई में लेकर के आते हैं तो कलेक्शन की स्थिति कुछ और होती है, क्योंकि फिल्म को हेटर्स ने भी mind blowing, Oscar winning, national award winning movie बताया है। और क्या लाजवाब परफॉर्मेंस abhishek bachchan की एक बार फिर से गुरु के बाद में देखने को मिलती है। हालांकि सभी फिल्मों में उनका अभिनय दमदार रहता है, लेकिन यहाँ फिर से एक अवार्ड विनिंग अभिनय abhishek bachchan और saiyami kher का देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों, सब कुछ बॉक्स ऑफिस देखा जाता है, हर कोई ये चाहता है कि बॉक्स ऑफिस पर फिल्म हिट हो। अगर फ्लॉप हो जाती है तो आपके ऊपर फिर से फ्लॉप एक्टर का ठप्पा लग जाता है, और वो abhishek bachchan दूर नहीं कर पाए। चार साल बाद में वापसी की, मनमर्जिया के बाद में बड़े पर्दे पर आए, लेकिन लेकिन एक शानदार फिल्म लाने के बावजूद कुछ गलतियां होने के कारण फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हो गई है। हालांकि आपको बता दूं कि फिल्म के प्रोड्यूसर जो कि abhishek bachchan भी है, होप प्रोडक्शन भी है, अपना जो पैसा है वो कवर कर लेंगे, क्योंकि ओ टी टी और सैटेलाइट राइट से फिल्म कमा लेगी इतना पैसा, बजट ज़्यादा नहीं है, बीस करोड़ ही है, तो डेफिनेटली आराम से पंद्रह बीस करोड़ रुपए उनको वहाँ से मिल जाएंगे। तो फिल्म प्रोड्यूसर के लिए फायदेमंद होगी, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटर के लिए लॉस में है। अब सोचने वाली बात यह है कि क्या abhishek bachchan इस बात से सबक लेकर के एक बड़ी फिल्म के साथ वापस बड़े पर्दे पर आएंगे या फिर से ओ टी टी पर चले जाएंगे, ये देखने वाली बात जरूर होगी। जहाँ तक उनकी नेक्स्ट रिलीज की बात करें तो उनकी अगली फिल्म जो रिलीज होने वाली है उसका नाम है ट्रिपल एस सेवन। अभी तक तो यही रिपोर्ट है कि दिसंबर तक इस फिल्म को रिलीज किया जाएगा और बहुत ही फैंटास्टिक मूवी है, लाजवाब abhishek bachchan है इसमें, सिंगल कास्ट मूवी है, आर प्रतिभान का डायरेक्शन है। तो एक और अवार्ड विनिंग मूवी है, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर कैसा चलेगी, क्या इसको ओ टी टी पर लाया जाना चाहिए या थिएटर्स में ला, लाया जाना चाहिए। और भी abhishek bachchan के पास एक फिल्म है, केडी है एंड डांसिंग डेड है, इसके अलावा विजय सेतुपति के साथ एक वो फिल्म करने वाले हैं, वो जबरदस्त फिल्म होगी, एक्शन मूवी होगी, भोला का सीक्वल बन सकता है, उसकी अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। abhishek bachchan ने कहा है कि अजय देवगन सर इसके बारे में बता सकते हैं कि वो भोला टू बनाएंगे या नहीं बनाएंगे। इसके अलावा दोस्तों, abhishek bachchan इसकी एक सुजीत सरकार की फिल्म करने वाले और वो बहुत ही जबरदस्त फिल्म होने वाले है। सुजीत सरकार ने सरदार उधम सिंह बनाई थी और पिकू जैसी फिल्में बनाई और बहुत ही ब्लॉकबस्टर फिल्में बनाते हैं, बहुत ही शानदार फिल्में बनाते हैं। तो ये फिल्म की शूटिंग इसी महीने शुरू होने की संभावना है या हो चुकी हो, अभी लेटेस्ट अपडेट नहीं है, लेकिन ये फिल्म भी जबरदस्त होगी। लेकिन दोस्तों, फिर भी मेरा मानना है कि abhishek bachchan को एक बहुत बड़ी मास एंटरटेनर एक्शन मूवी के साथ बड़े पर्दे पर आना चाहिए अब दोबारा।
और चाहे उसके लिए फिल्म को उन्हें खुद ही प्रोड्यूस करना पड़े, क्योंकि बहुत ही टैलेंटेड एक्टर है। अगर एक बड़ी फिल्म के साथ मास एंटरटेनर एक्शन मूवी के साथ अगर वो आते हैं बड़े पर्दे पर, या उनकी धूम फोर है जैसी फिल्म है, या फिर हाउसफुल में सीरीज में वो नजर आएंगे या नहीं आएंगे अभी कंफर्म नहीं है हाउसफुल फाइव में, तो बड़ी फिल्म के साथ एक बार बड़े पर्दे पर जबरदस्त कमाल उन्हें करना होगा, क्योंकि जैसी फिल्में abhishek bachchan कर रहे हैं उनको अप्रिसिएशन तो मिल रही है, प्रशंसा मिलेगी, अवार्ड भी जीत लेंगे, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर जो स्टारडम होता है वो प्राप्त नहीं होगा। आप क्या सोचते हैं इस बारे में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद, टेक केयर, जय श्री राम, जय भोलेनाथ।